Hello everyone and welcome to the YouTube channel of LegalEdge After College. मैं हूँ युवाक्षी और आज आपके लिए स्पेसिफिक वीडियो लेकर आई हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का करंटली ये डाउट है, मैम अभी तक CLAT PG का preparation स्टार्ट नहीं किया है, कैसे स्टार्ट करूँ? क्या ये पॉसिबल भी है कि अभी अपकमिंग थ्री मंथ्स का जो थ्री पॉइंट फाइव मंथ्स के अराउंड हमारे पास टाइम बचा है उसमें CLAT PG क्रैक हो सकता है? मैं कॉलेज के फाइनल सेमेस्टर में हूँ, फाइनल ईयर में हूँ, सॉरी, क्या मैं साथ में CLAT PG क्रैक कर पाऊंगी? तो आज इस स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपकी Preparation Strategy क्या होनी चाहिए यदि आप अब से अपना CLAT PG का preparation स्टार्ट कर रहे हो और आप दिसंबर मंथ में फर्स्ट दिसंबर को क्लैट का पेपर लिखने वाले हो, तो आपकी क्या स्पेसिफिक Strategy होनी चाहिए जिससे श्योर शॉर्ट आपका exam क्रैक हो जाएगा। तो लेट्स डिस्कस कि आपको क्या चीज़ें अपनी Preparation जर्नी में इनकॉर्पोरेट करनी है, आज से आपको अपना कैसा टाइम अलोकेट करना है। Also, I'll be suggesting you a study plan in the end of these this video. So stay back till the end of this video to know कि आप कैसे एक study plan incorporate कर सकते हो CLAT PG को क्रैक करने के लिए। So let's start. सबसे पहले देखते हैं कि हमें क्या-क्या चीजें कवर करनी है। हमें फंडामेंटल्स कवर करने हैं, डेफिनेटली ये बहुत ज़रूरी है clat exam के लिए। जितने भी आपके लॉ सब्जेक्ट्स हैं उनके फंडामेंटल्स के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए, अच्छे से नॉलेज होनी चाहिए। कैसे करेंगे, क्या करेंगे, सब मैं आपको बताऊंगी, चिंता मत करो। इतना अभी के लिए समझो कि फंडामेंटल्स कवर करना exam प्रोस्पेक्टिव से बहुत जरूरी है। कैसे कवर करना है, मुझे फंडामेंटल्स उठा के बड़ी-बड़ी बुक्स से कवर करने की जरूरत नहीं है, ना ही अब मेरे पास टाइम है। आपको स्पेसिफिक नोट्स से अपने फंडामेंटल्स कवर करना चाहिए। आपको फोकस करना चाहिए कि आप कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पे फोकस करो फॉर द exam. आप कॉन्सेप्ट्स हैं, डॉक्ट्रिन्स हैं, प्रोविजंस हैं, उनके ऊपर फोकस करो। आपको सारे सब्जेक्ट्स के सारे प्रोविजंस करने की जरूरत भी नहीं है exam के लिए। आपको फोकस करना है ऑन द इंपॉर्टेंट प्रोविजंस। क्योंकि टाइम कम है, अब आपको क्वांटिटेटिव स्टडी नहीं क्वालिटेटिव स्टडी पे फोकस करना होगा, जहां पे आपका सारा फोकस होना चाहिए over covering the important fundamentals जिनकी क्लैट में आने की पॉसिबिलिटी बहुत हाई है। अब ये पूछोगे मैम पेपर तो हम नहीं बनाने वाले, ये कैसे डिसाइड कर ले कि क्लैट में आने की पॉसिबिलिटी किसकी हाई है? बहुत सिंपल सी बात है, उसके लिए यहाँ पर आपका second element of your preparation journey आता है, that is focusing on case laws. यदि आपने CLAT PG का पुराना पेपर उठा के देखा है तो उसमें आपको एक पैसेज आता है जो कि कंटेम्प्रेरी केस या लैंडमार्क केस पे बेस्ड हो सकता है। उस पैसेज पे आपको कुछ फॉलोड क्वेश्चंस आते हैं जिसमें कभी-कभी आपसे बेंच ऑफ जजमेंट पूछी जाती है, कभी-कभी आपसे dictum ratio of the judgment पूछा जाता है, एंड मैक्सिमम क्वेश्चंस जो आपके बनते हैं वो फंडामेंटल्स ऑन दैट क्वेश्चन बनता है। जैसे कि रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत इंपॉर्टेंट नाइन जज बेंच जजमेंट आया है, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली यस इंपॉर्टेंट है। उसमें जो फंडामेंटल प्रोविजंस आए हैं, उसमें जो डॉक्ट्रिन्स आई हैं, उसमें जो कॉन्सेप्ट्स आए हैं, वो फंडामेंटल्स के सेक्शन से मेरे लिए सुपर सुपर इंपॉर्टेंट हो गए, क्योंकि मुझसे 100% उस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इनफैक्ट उसमें जो रेफर्ड केस है, रेफर्ड लैंडमार्क केस है, वो भी मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्लैट के प्रोस्पेक्टिव से। क्लैट आपसे कुछ भी पूछता है, ये बात डिनाई नहीं की जा सकती, लेकिन क्या आप उन प्रोविजंस को ट्रेस कर सकते हो? डेफिनेटली यस, आप उन प्रोविजंस को ट्रेस कर सकते हो। आपको करना ये है कि जब भी आप कोई कंटेम्प्रेरी केस कवर कर रहे हो तो उसमें जो भी फंडामेंटल स्टडी का प्रोविजन इन्वॉल्व है, चाहे वो किसी भी लॉ का हो, वो कॉन्स्टी से होगा, हमेशा कॉन्स्टी का एलिमेंट उसमें इन्वॉल्व होगा ही होगा। साथ में हो सकता है कि कोई बहुत छोटे से मिसलेनियस लॉ का कोई प्रोविजन इन्वॉल्व हो, जैसे कि यूएपीए के बहुत सारे केसेस आते हैं, लिमिटेशन एक्ट में सेक्शन 3 और 5 के इंटरप्रिटेशन को लेके केस आता है, सेक्शन 20 ऑफ एसआरए से रिलेटेड केस आता है, तो आपको उसी समय पे वो मिसलेनियस लॉ हो या मेजर लॉ हो, उसका वो फंडामेंटल प्रोविजन कवर करके कंप्लीट करना है while at the same moment where, where you are reading that particular case law. ये दो एलिमेंट्स यदि अपनी Preparation जर्नी में आज से अगले 3 महीने के लिए इनकॉर्पोरेट कर दोगे ना, तो क्लैट तो क्या बहुत आराम से ये exam एकदम आराम से निकल जाएगी, पता भी नहीं चलने वाला, प्रोवाइडेड कि आप आज से अपनी Preparation जर्नी को अच्छे से शुरू कर रहे हो और अगले 3.5 मंथ्स तक इन चीजों को इनकॉर्पोरेट कर रहे हो। इसके बाद आपको साथ में फोकस करना है ओवर रीडिंग प्रैक्टिस। तो आप जैसे ही फंडामेंटल्स के लिए अपना एक स्केड्यूल बना लेते हो, कंटेम्प्रेरी केसेस को कवर करने के लिए अपना स्केड्यूल बना लेते हो, आपका ऑटोमेटिकली रीडिंग प्रैक्टिस जो है, रीडिंग हैबिट जो है वो इंप्रूव हो जाएगा। मैं रीडिंग प्रैक्टिस इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि exam में हमें टाइम मैनेजमेंट के एलिमेंट को देखना भी बहुत ज़रूरी है। पेपर बहुत लेंदी होता है, बहुत सारे बच्चे प्रीवियस ईयर पेपर देख के कहते हैं मैम ये तो 120 मिनट में पढ़ना ही इम्पॉसिबल है। इम्पॉसिबल नहीं है, आपसे कौन कह रहा है पूरा पूरा पैसेज पढ़ो। आप सिलेक्टिव रीडिंग करो exam में भी, आप क्वेश्चंस को गो थ्रू करो, फिर आप देखो कि क्या मुझे पैसेज में स्कोप है आंसर्स मिलने का, इफ येस तो जाके पैसेज को रिविजिट करो, वरना आप स्किप कर सकते हो पैसेज को रीड करना। This I am specifically talking about CLAT PG, please make sure and please keep this in your mind everybody. Then last and foremost point is have a concrete study plan. यदि मुझे पता है कि मुझे आज के दिन में क्या-क्या चीज़ें कवर करनी है तो मेरा बहुत आराम से टारगेट अचीव हो जाता है। मैं हमेशा आपको ये सजेस्ट करूंगी कि आप एक वीकली स्टडी प्लान बनाओ। यदि किसी दिन हफ्ते के आप वो टारगेट अचीव नहीं भी कर पाते हो तो आप by the end of the week focus करो कि यार वो चीज़ पेंडिंग है, मुझे वो चीज़ अचीव करनी है। अभी कॉन्क्रीट स्टडी प्लान क्या हो सकता है, by the end of this video मैं आपको एक कॉन्क्रीट स्टडी प्लान सजेस्ट करूंगी जिसको आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हो फॉर नेक्स्ट 3.5 मंथ्स एंड बहुत आराम से आप CLAT PG को क्रैक कर लोगे। So stay tuned till the end of this video everybody, right. इसके बाद और अब, अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स। मैंने आपको ये तो बता दिया कि आपको फंडामेंटल्स कवर करने हैं, कौन-कौन से करने हैं। कॉन्स्टिट्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कॉन्स्टिट्यूशन तो डेफिनेटली कवर करना चाहिए। उसमें topics like fundamental rights, DPSP, emergency, amendment.
miscellaneous provisions, all of them are very very important. Then a brief knowledge about jurisprudence is also very important. पर इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि इनकी टेक्स्ट बुक उठा के पढ़ना स्टार्ट कर दो, टाइम नहीं है यार। एक लिमिटेड सोर्स लो, कंसोलिडेटेड सोर्स लो, वहाँ से कंटेंट को उठाओ और पढ़ना स्टार्ट करो। कॉम्पिटिटिव exam के लिए ये समझना बहुत जरूरी होता है कि मुझे क्या पढ़ना है और क्या स्किप करना है। यदि ये थ्योरी आपको पता चल गई कि मुझे क्या स्किप करना है, किस चीज़ के exam में आने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, तो आप बहुत आराम से तीन महीने में अपना पूरा syllabus कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद सबसे मेजर क्वेश्चन जो आजकल एस्पिरेंट्स का है, क्रिमिनल लॉज का क्या करें मैम, पुराना भी है नया भी है। अब देखो बहुत सिंपल सी बात है, मुझे न्यू और ओल्ड को साथ में रख के पढ़ने की जरूरत है CLAT PG के लिए। उसके पीछे की सिंपल सी थ्योरी ये है कि भले ही फर्स्ट जुलाई 2024 से नए क्रिमिनल लॉज आ चुके हैं, बट देन क्योंकि CLAT PG में आपके क्वेश्चंस बेस्ड होते हैं ऑन कंटेम्प्रेरी केसेस, एंड अभी तक आपके जो मैक्सिमम कंटेम्प्रेरी केसेस हैं they all are based on old criminal laws, तो आपको कहीं ना कहीं न्यू और ओल्ड के कंपैरेटिव स्टडी करते हुए कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के साथ क्रिमिनल लॉज को कवर करने की जरूरत है। हम कॉन्क्रीटली ये नहीं कह सकते कि यार सिर्फ और सिर्फ पुराना आएगा या सिर्फ और सिर्फ नया आएगा। कंपैरेटिव एनालिसिस के फॉर्मेट में भी आपसे क्लैट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एंड डेफिनेटली क्रिमिनल लॉ भी आपका इंपॉर्टेंट पोर्शन है क्लैट को ध्यान में रखते हुए। देन कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट के भी जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है वो सब कवर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। फैमिली लॉ के बहुत सारे केसेस आपको देखने मिलेंगे, तो आपको फैमिली लॉ में जो मेजर पोर्शंस है वो सब कवर करने की जरूरत है। पब्लिक इंटरनेशनल लॉ कवर करने की जरूरत है, और बचे हुए अजम अदर माइनर लॉज। अब जितने भी लॉज बचे हैं ना माइनर लॉज इन छह सात सब्जेक्ट्स के अलावा, उनको खोल के बेयर एक्ट से पढ़ने मत लग जाना सीधे सीधे एक एक सेक्शन करके। उन्हें कैसे कवर करो, क्योंकि टाइम कम है, इफेक्टिव स्टडी करो। कोई भी केस पढ़ रहे हो उसमें कोई प्रोविजन आ रहा है किसी भी माइनर लॉ का, हाँ माइनर लॉ से मेरा मतलब सिर्फ टीपीए या फिर सिर्फ टॉर्ट्स ऐसा नहीं है। माइनर लॉ से मेरा मतलब है कोई छोटा से छोटा लॉ भी, जैसे कि जे जे एक्ट हुआ, यूएपीए एक्ट हुआ, एनडीपीएस एक्ट हुआ, लिमिटेशन हुआ। बहुत बार इन प्रोविजंस के सेक्शंस भी केसेस में डिस्कस किए जाते हैं। For that matter consumer protection act हुआ, राइट right? तो आपको इन लॉज को भी कवर करने की जरूरत है, पर पूरा पूरा बेयर एक्ट से करने की जरूरत नहीं है। कोई भी केस पढ़ रहे हो उसमें कोई प्रोविजन आपका वे क्रॉस कर रहा है तो उसको आप यहाँ पे डिटेल में कवर कर लो। इस तरीके से इनकॉर्पोरेट करो फंडामेंटल स्टडी को, बहुत आराम से आगे आने वाले 1.5 मंथ्स टू 2 मंथ्स में आपका पूरा कंटेंट एक बार कंप्लीट हो जाएगा और आपके पास लास्ट में एक महीना बचेगा रिविजन करने के लिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है exam के पर्सपेक्टिव से, राइट। अब क्या मुझे इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत है? डेफिनेटली यस। सबसे पहले मैं आपका फंडा क्लियर करती हूँ कि आपको केसेस कब कब के करने की जरूरत है। आप कोशिश करो कि एटलीस्ट आप लास्ट थ्री इयर्स के केसेस को डिटेल में कवर करो। एटलीस्ट 2024 और 2023 के गो इन डिटेल एंड 2022 के आप मोस्ट इंपॉर्टेंट जजमेंट्स कर सकते हो, ठीक है। मेजर लॉस के ऊपर जो लैंडमार्क केसेस है उनको थरोली कवर करो डिटेल में, काफी जरूरी है, स्पेशली वो जो किसी कंटेम्प्रेरी केस में रेफर किए गए हों।
वो प्रोविजंस जो आप कंटेम्प्रेरी केस में पढ़ रहे हो उनको आपको डिटेल में करना सुपर इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप उनको डेफिनेटली कवर करो। प्रैक्टिस करो आप मॉक्स, बहुत ज़रूरी है, इससे आपके तीन चार फंडे क्लियर होंगे। एक तो आपके कुछ केसेस कवर हो जाएँगे जो आप डे टू डे नहीं पढ़ पा रहे हो, क्योंकि मॉक्स की लर्निंग करना, उनका एनालिसिस करना भी उतना ही ज़रूरी है। साथ में आपके बहुत सारे फंडामेंटल सब्जेक्ट्स थ्रू मॉक्स ही कवर हो जाएँगे, आपको बेयर एक्ट भी उठा के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितना रिक्वायर्ड है उतना मॉक्स में आपको आ जाता है, आप उससे बहुत आराम से अपना प्रिपरेशन का एक पार्ट भी कवर कर सकते हो। उसके बाद आप फोकस करो questions on specific subjects. Last के इन दो पॉइंट से आपका एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम सॉल्व होगा, विच इज टाइम मैनेजमेंट। तो फर्स्ट दिसंबर को हमें कोई सरप्राइज नहीं मिलेगा, हम टू टू फोर में वन ट्वेंटी मिनट्स में हमारा ब्रेन और हम मेंटली प्रिपेयर्ड होंगे वन ट्वेंटी क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए, समझने के लिए और उनको आंसर करने के लिए। तो ब्रेन को और खुद को फिजिकली मेंटली प्रिपेयर करने के लिए मॉक्स प्रैक्टिस करना, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना हमारी स्ट्रैटेजी का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, जो हमको डेफिनेटली अपनी स्ट्रैटेजी में इनकॉर्पोरेट करने की जरूरत है एवरीबडी, राइट। अब मैं आपको एक कॉन्क्रीट स्टडी प्लान देती हूँ। आप इस स्टडी प्लान के थ्रू अपना स्टडी प्लान बना सकते हो वेरिएबली अपने अपने चॉइस ऑफ सब्जेक्ट्स के साथ। आप दो घंटा रोज ट्राई करो कि आप फंडामेंटल स्टडी को डेडिकेटेड करो, डेडिकेट करोगे टाइम, जिसमें आप मेजर सब्जेक्ट्स को प्रॉपरली थरोली कवर करोगे उनके फंडामेंटल केस लॉस के साथ एंड एवरीथिंग। एक घंटा आप ट्राई करो, आप पूरा पूरा दिन में फोकस करो ओवर कंटेम्प्रेरी केसेस। सबको लगता है कि CLAT PG के लिए ये चीज़ उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आई डेफिनेटली से कि जितना फंडामेंटल पढ़ना इंपॉर्टेंट है उतना ही केस लॉ स्टडी करना भी इंपॉर्टेंट है for CLAT PG paper. Sorry, just a minute, या फॉर CLAT PG पेपर। तो आप वन और टू पॉइंट का एक कॉम्बिनेशन इनकॉर्पोरेट करो थ्री आवर डेली बेसिस पे। इतना ट्राई करो कि आप इतना टाइम तो मिनिमम उसको दोगे ही दोगे। थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स आप मॉक का एनालिसिस करो और क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। इससे आपका टाइम मैनेजमेंट होगा एंड आपका ये प्रिपरेशन का थर्टी परसेंट भी है। मॉक्स में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, मॉक्स में जो केसेस आ रहे हैं, उनको अलग से मत पढ़ो, मॉक्स के थ्रू ही उसे कंप्लीट कर लो। तो इससे आप तीन या चार सोर्स से जो आपके वाइबल सोर्सेज हैं उनसे कंटेंट भी आपको मिल जाएगा, प्लस आप साथ में आराम से क्विक अपना पूरा प्रिपरेशन जर्नी भी स्टार्ट कर, सॉर्ट कर लोगे। एक स्ट्रिक्ट स्केड्यूल बनाओ अपने लिए for next three point five months and you will be sorted for your exam. आपको ये स्टडी पैटर्न अगले एक महीने के लिए रखना है, फिर बचे हुए दो महीने के लिए आपको रिविजन पैटर्न पे जाना है, जहां पर आप केस लॉज और फंडामेंटल्स का कॉम्बिनेशन में रिविजन करो। आपको एग्जाम से पहले ये इंश्योर करना है कि आप दो से तीन बार सब चीज़ों को थारोली रिवाइज कर लो, ताकि आपके ब्रेन में वो कहीं ना कहीं फिट हो जाए और आपको एग्जाम में दिक्कत ना आए। तो ये स्टडी पैटर्न है, स्टडी प्लान है आपके लिए जो आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हो on a daily basis and आराम से CLAT PG क्रैक हो जाएगा। Alright everybody, that's it for this video. हमारा कोर्स ऑलरेडी चल रहा है, we have launched a crash course also on CLAT PG and AILET PG where we will teach you कि आपको क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है। Alright, so that's it for this video everybody, all the best and take care.